हेलो दोस्तों, अगर आप जो है सऊदी अरबिया से final exit चाहे छुट्टी गए हैं और दोबारा से नहीं आए हो सऊदी में, तो अगर आप जो है दोबारा से सऊदी में नए वीज़े पे आते हो तो आपका जो एजेंट है आपसे जो है final exit का पेपर मांगता है। तो कैसे आप जो है अपने देश में रहकर final exit का जो पेपर है अपना निकाल सकते हो, चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए जो है वीडियो को शुरू करते हैं।
आपको जो है अपने Mobile Phone में क्रोम को ओपन करना है। ओपन होने के बाद सर्च पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको लिखना है M O I dot G O B dot S A space इकामा, कुछ इस तरीके से आपको लिख देना है। लिखने के बाद आपको सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च कर देते हैं तो दोस्तों ऊपर आपको थ्री डॉट दिखाई देगा। थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे डेस्कटॉप कर लीजिएगा। जब डेस्कटॉप आप कर लेंगे तो कुछ इस तरीके से जो है ऑप्शन देखने को आपको मिल जाता है। तो आपको जूम करना है और यहाँ पे आपको M O L dot G O V dot S ये वाली वेबसाइट को ओपन कर लेना है। दोस्तों इस वेबसाइट का जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इस वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद दोस्तों ये वेबसाइट जो है अरबी में होता है, तो इस वेबसाइट को आपको ट्रांसलेट करना है। तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे ट्रांसलेट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है इंग्लिश में ये वेबसाइट हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे रेजिडेंसी नंबर, यहाँ पे आपको अपना इकामा नंबर डाल देना है और पासपोर्ट नंबर नीचे। तो चलिए जो है इकामा नंबर और पासपोर्ट नंबर डाल देते हैं। इकामा नंबर और पासपोर्ट नंबर डाल देंगे तो उसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी लिख के आएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। और जहाँ से हैं आप, जैसे कि पाकिस्तान से, चाहे श्रीलंका से, चाहे नेपाल से, चाहे बांग्लादेश से, तो मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ पे इंडिया लिखता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इंडियन लिख के आएगा, तो चलिए यहाँ पे इंडियन को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे इमेजेस कोड आपको नज़र आएगा। अगर आपको समझ नहीं आता है कौन सा इमेजेस कोड कैसा है नंबर, तो यहाँ पे इसको रीसेट भी कर सकते हैं। दूसरा कोड दूसरा आ गया है, तो यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड पे मैं क्लिक कर देता हूँ और जो इमेजेस कोड दिखाई दे रहा है यहाँ पे डाल देता हूँ seven two four nine two six. उसके बाद आपको सर्च कर देना है। चलिए मैंने सर्च कर दिया। जैसे मैंने सर्च किया यहाँ पे पूरा जो है डिटेल नीचे आ जाता है। देख लीजिए यहाँ पे जिसका मैंने चेक किया उसका नाम आ गया। मैं दूसरे आदमी को चेक किया तो यहाँ पे दोबारा से अरबी में हो जाता है, तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे ट्रांसलेट पे क्लिक करके इंग्लिश को सेलेक्ट कर लीजिएगा। और नीचे आपको पूरा जो है आपका final exit का पूरा जो है डिटेल देखने को मिल जाता है। आप काम कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, पूरा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ का आपको प्रॉब्लम होगा, जो आपको डिटेल नीचे देख रहा है, दिखाई दे रहा है एग्जिट पेपर का, वो आप प्रिंट आउट नहीं करा सकते हैं। मोबाइल से अगर आप करते हैं तो प्रिंट आउट नहीं कर सकते हैं, आपको कंप्यूटर से ये ऑप्शन करना पड़ेगा। जिस तरीके से वीडियो में बताया उस तरीके से अगर आप करते हैं तो आप कंप्यूटर से करते हैं तो प्रिंट आउट निकाल सकते हैं।